कुवारी बेटी हो गई गर्भा होती माबाप के सामने बड़ी समस्या थी क्या करते बेटी को समझाया बुझाया किन्तु उसने जबाब दिया कि हम भले ही कुवारे हैं किन्तु हम उसके बच्चे को जनम देंगे खाल उच बहुत कुछ निचा उचा सब समझाया बताया लड़की राजी नहीं होती है माबाप को लगा कि हमने जनम दिया है पाला पोसा है पढ़ाया लिखाया है बड़ा किया हमारी बात एक ने एक दिन मान जाएगी ऐसा करने में उन्हें साथ महीने लग गए माबाप और परिवार के लोग नहीं चाहते थे कि यह उसके बच्चे को जनम थे माता पिता का कहना था जब बेटी की तबियत कुछ नासाज हुई तो हम लोगों ने उसे हलके में लिया था कुछ हुल्टी हुई चक्कर आया तो लगा कि कुछ होगा दवा दिलवाया पता नहीं लगा किन्तु बाद में उसका पेट बढ़ने लगा तो सक हुआ फिर डाक्टर को दिखाया डाक्टर ने देखते ही बताया इसके गरब में तो बच्चा पल रहा है पैरों की जमीन खिसक गई क्योंकि उस समय पाँच महिने का गरब था वह बाहर निकलती तो महिलाया और पुरुस बच्चे उसे घूर घूर कर देखते थे साहिद उन्हें भी इस बात का आभास हो गया था कि उसके पेट में बच्चा है हम किसी से आख नहीं मिला पा रहे थे किसी के जबाब देने की हैसियत में नहीं थे और लोग सक की निगाह से हमें भी देखते थे हमारी बीज़्यत सी साब और बेटी के वज़े से सारी प्रतिष्ठा धूल में मिल गई अंतिम राष्टा था कि हम इसका आवार्षन कराते उस भुरूण की हत्या कराते डाक्टर से बात भी कर लिया था किन्तु अपूरी तोर से इस जिद पर अड़ी वी थी कि हम पेट में पल रहे उसके भुरूण की हत्या नहीं करेंगे बलकि जर्म देंगे दुनिया चाहे जो भी कहे हम इसे मारेंगे नहीं मामला उतरपदेश के मुझफर नगर का है जहां माँ बाप ने अपनी सगी बेटी जो साथ महिने से अधिक की गर्भवती थी उसका काम तमाम कर दिया जब बेटी दो तीन दिन तक नहीं दिखी तो गाउवालों को सक हुआ फिर प्रधान ने पूछा और पुलिस को सुचना दिया कि लग रहा है कि बेटी को मार डाला गया है पुलिस हाती है पहले तो काफी टाल मटोल किया इन लोगोंने लेकिन जब कड़ाई किया तो उसने अपना जुरूम दोनों ने कबूल कर लिया जो कहानी बताई उसे सोच कर आप भी सिहर जाएंगे बेटी पढ़ने में काफी अच्छी थी जैसा कि माबाप ने कहा हम दोनों ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ा था अच्छी नौकरी बिलेगी या पन लिख लेगी तो फिर सरकारी सेवा में जाएगी फिर हम किसी नौकरी वाले अच्छे खांदान के लड़के को देखकर इसके हाथ पीले करनेंगे देखने में वो सुन्दर भी थी पढ़ाई के लिए उसे मेरट में एडमिशन करवा दिया गया मेरट हमारे घर से बहुत दूर नहीं था ऐसा उनका कहना था घर गिरिहस्ती के कुछ सामान लेने के लिए भी मेरट जाना पड़ता था और पढ़ाई के लिए भी इस बीच वह एक लड़के के संपर्क में आई और उससे फिर बाचीत का सिलसिला सुरू हो जाता है कभी कभार लगा कि वह फोन से किसी से बात करती है कि इन्तु हम लोगों ने खास तवज्यों नहीं दिया इसलिए कि पढ़ने लिखने की बात कर रही होगी कुछ उसकी सहलियों के भी फोन आते थे बात करने वह छट पर जाती थी कहीं और जाती थी तो हम लोगों ने बहुत ध्यान नहीं दिया लेकिन लगा कि उससे कोई मिलने आता है गाओं के बाहर और फिर एक दो लोगों ने कहा भी कि तुम्हारी लड़की से कौन मिलने आता है कोई रिष्टे का है कोई संबंधों का है फिर पूछा गया तो उसने उल जलूल जवाब दिया और फिर हमने काफी समझाया बुझाया हम लोगों ने तो वह मान गई लेकिन यह सिलसिला रुका नहीं मेरट भी मिलती थी और फिर गाओं के बाहर भी मिलती थी बाद नो उसने कहा आम उसी से साधी करेंगे प्यार करते हैं हम लोगों ने कहा अभी प्यार की उमर नहीं है तुम्हारी एठारा साल अभी उमर होने वाली है पढ़ लिखलो और वह हमारे खांदान जैसा नहीं है लेकिन वह नहीं मानी पुलिस में रिपोर्ट किया और पुलिस ने 3-4 दिन बाद उसे बरामत कर लिया हमारी तहरीर के आधार पर पुलिस ने उस लड़के को पकड़ा और भेज दिया जेल लगा कि जेल जाने के बाद हमारी मुसीबत अब खत्म हो जाएगी और उससे जो इसके सम्मंद थे खत्म ह जाएंगे कुछ ऐसा ही इसने कहा भी था लेकिन इने समझना बड़ा मुस्किल है और फिर आगे कोट में बयान होना था हम लोग लगातार समझा बुझा रहे थे कि बयान उसके खिलाफ देना है और फिर यह सब समझाना बुझाना चल ही रहा था कि उसका पेट निकलने है अगर वह अभारशन के लिए तयार हो जाती तो हम उसके साथ ऐसा नहीं करते हैं साब अपने ही बच्चे को कोई मारता है क्या कोई इस तरह की हत्या करता है क्या मांने कहा हमने नव महिने तक उससे गर्भ में पाला था किस तरह से हमने उसे जनम दिया हम ही जानते हैं एक मा ही जानती है हम उसे मारते क्या लेकिन वह बारशन के लिए तयार नहीं हुई और फिर लगा कि लड़के के खिलाप हो बयान किसी भी तरह नहीं देगी लड़के के पक्ष में बयान देगी जो बची खुची प्रतिष्ठा थी वह भी चली जाती इसलिए हम कहीं के भी नहीं रहते हम उन दिखाने लाइक नहीं रहते तीन दिन बाद उसकी सुनवाई कोर्ट में होनी थी और वह कोर्ट में जाती तो बयान उसके पक्ष महीं देती फिर क्या था एक कठोर निड़े लेते हुए रात को जब वह सो रही थी उसी समय हम लोगों ने गला दबा कर उसके मुँँ में कपड़ा ठूस कर और फिर उसके गले में रसी बात कर उसके जीवन को समाप्त कर दिया एक साथ दो जीवन समाप्त होते हैं सक होने के बाद गराम प्रधान धर्मपाल सिंग ने लड़की के बारे में हमसे पूछा तो हम लोगों ने कहा रिष्टेदारी में गई है लेकिन साब ऐसा पाप छुपता कहा है पूलिस को सुचना दी गई पूलिस आई और पूलिस ने हमसे कबूलवा लिया फिर उसको हम लोगों ने काली नदी में फेका था कतल के इलजाम लगे हमारे उपर और तीन सो दो सहित अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज हुए अब हम मतलब दोनों फिर उसके बाद जेल चले गए दोस्तों इस बारे में आपसे मैं बिनम्रता पुरबक चाहूंगा कि आप अपने कमेंट संप्रेशित करें इस वीडियो कि अन्त को देखने के बाद कि क्या माबाप को ऐसा करना चाहिए माबाप को ऐसा करना क्या उचित था लड़की ने तो अनुचित किया इस बात को आप कहेंगे बहुलता में भी लोग कहेंगे कि माबाप का ध्यान नहीं रखा माबाप ने किस तरह से गरीबी में उसे पाला पोसा तो माबाप को किस प्रकार लड़की को ट्रिट करना चाहिए और इस प्रकरण में कहा कहा चूक हुई है और आगे जो हसर होगा उसे आप जानते ही हैं अपने ही बेटी सगी बेटी और दो-दो हत्याओं के अपराध में माबाप जेल में है जमानत हाई कोट से नीचे नहीं होगी और आगे इस मामले में अगर भी वेचना ठीक से होई आरोपतर दाखिल हुआ तो इनके उपर कम से कम दस साल की सजा होगी और आजीवन काराबास की सजा भी हो सकती है दोस्तों आपके कमेंट आदर पुर्वक आमिंतरित किये जाते हैं और बताएं कि ऐसे प्रकरण हर गाओं में हैं हर जगा हैं क्या करना चाहिए किसका दोस सादर पड़ाम नमस्ते